जोहार दोस्तों, मैं आपका दोस्त पलास आपके लिए लेकर आया हूँ पलास भाग उनसठ। इस भाग में आप सीखेंगे घंटा और मिनट की अवधारणा एवं अभ्यास करना। दोस्तों, अगर आपने भाग एक से अंठावन तक नहीं देखे हों तो उन्हें पहले जरूर देख ले। चलो शुरू करते हैं भाग उनसठ। दोस्तों, हमने पिछले भागों में दिन, सप्ताह, महीने और वर्ष के बारे में बहुत कुछ सीखा है। अब हम इस भाग में घंटा और मिनट के बारे में बात करते हैं। सोमा के दादा ने मंगरा से पूछा कि क्या तुम बता सकते हो कि प्रतिदिन कितने क्या क्या करते हो? जैसे पहला, विद्यालय में कितना समय पढ़ाई करते हो? दूसरा, विद्यालय कितने बजे शुरू होता है? तीसरा, विद्यालय की छुट्टी कितने बजे होती है? चौथा, आप कितनी देर खेलते हैं? पांचवा, आप कितनी देर घर के काम करते हैं? क्या आप घंटे का मतलब जानते हैं? मंगरा ने कहा, नहीं, मैं नहीं जानता हूँ। क्या आप बता सकते हैं? हाँ, जरूर मैं तुम्हें बता सकता हूँ। मंगरा, अब आपके शिक्षक ने मुझे बताया है कि विद्यालय में छह घंटे पढ़ाई होती है। रोज विद्यालय आठ बजे शुरू होता है। विद्यालय से बच्चों की छुट्टी दो बजे होती है। उन्होंने यह भी बताया है कि बच्चे प्रतिदिन 45 मिनट खेलते भी हैं। राम अपने घर का काम भी दो घंटे करता है। अगर अभी भी घंटे का मतलब नहीं समझे तो मैं बताता हूँ। जैसे मीटर में दूरी मापते हैं, लीटर में धारिता मापते हैं, किलोग्राम में वजन मापते हैं, वैसे ही घंटों में समय मापा जाता है। आप रोज सुबह उठते हो, फिर दोपहर होती है, फिर शाम होती है, फिर रात हो जाती है। रात में आप सो जाते हो। रात के बाद सूरज निकलता है और सुबह हो जाती है। एक सुबह से अगली सुबह तक के समय को एक दिन कह सकते हैं। वैसे दिन का बदलना आधी रात को माना जाता है। मतलब ये हुआ कि आज आधी रात से शुरू होकर अगली आधी रात तक एक दिन माना जाता है। जैसे मान लो आज सोमवार है तो शाम को भी सोमवार ही रहेगा। ठीक आधी रात को मंगलवार शुरू हो जाएगा। फिर अगला पूरा दिन मंगलवार का दिन होगा। फिर रात आएगी। उस रात में भी ठीक आधी रात को बुधवार शुरू हो जाएगा। बस इसी तरह से समय चलता रहता है। इस तरह एक दिन को 24 बराबर भागों में बांटो तो प्रत्येक भाग एक घंटे के बराबर होगा। एक दिन बराबर 24 घंटा या 24 घंटे बराबर एक दिन होता है। इसी तरह एक घंटे के समय को 60 बराबर भागों में बांटो तो प्रत्येक भाग एक मिनट के बराबर होगा। एक घंटा बराबर 60 मिनट या 60 मिनट बराबर एक घंटा होता है। जब हम एक मिनट को 60 बराबर भागों में बांटते हैं तो इसे सेकंड कहते हैं। एक मिनट बराबर 60 सेकंड या 60 सेकंड बराबर एक मिनट होता है।
इसलिए हम सभी समय का हिसाब रखने के लिए घड़ी काम में लेते हैं। आपने अपने विद्यालय में, घरों में या किसी के हाथों में घड़ी पहने हुए ज़रूर देखा होगा, जैसे कि मैंने अपने हाथों में भी पहन रखा है और आपके घर के दीवार में भी घड़ी लगी हुई है। दोनों समय एक जैसे ही बताते हैं, सिर्फ़ आकार बड़ा छोटा होता है। जैसे कि आप बाएँ चित्र में देख रहे हैं, ये एक घड़ी का चित्र है, जिसमें रोमन एक से बारह घंटे को दिखाया गया है और दाहिनी ओर की घड़ी में संख्या में घंटों को दिखाया गया है। घंटा, मिनट और सेकंड की सुई को नीले रंग के तीर से दिखाया गया है। सेकंड की सुई कितने सेकंड हुए ये बताती है, मिनट की सुई कितने मिनट हुए ये बताती है और घंटे की सुई कितने घंटे हुए ये बताती है। जैसे कि आप इस घड़ी में पाँच बजकर इक्कीस सेकंड हुए हैं। ये जानने के लिए हमें समय देखते समय यह ध्यान रखना चाहिए कि घंटे की मोटी और छोटी सुई है, मिनट की मोटी और लंबी सुई है और सेकंड की पतली एवं लंबी सुई है। दाहिने ओर के घड़ी के चित्र में अभी दो बजकर उन्नीस मिनट और संतावन सेकंड हुए हैं। चलो कुछ अभ्यास करें। नीचे कुछ घड़ियों के चित्र दिए गए हैं, उन्हें देखकर बताएँ कि कौन सी घड़ी में कितने बजे हैं। नीचे दिए गए घड़ियों में डायल की सहायता से समय दिला दिखाएँ। आपने यहाँ घंटा और मिनट की अवधारणा का अभ्यास के बारे में लिखना पढ़ना सीखा। मैं फिर आऊँगा भाग साठ लेकर। धन्यवाद। आपका दोस्त पलाश।